नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं अखंड ज्योति। देखिए, Bihar में उपचुनाव को लेकर चार सीटों पर मतदान शुरू हो चुके हैं, जिसमें बेलागंज, रामगढ़, इमामगंज और तरारी की सीट शामिल है और इसमें कई बड़े नेताओं की प्रतिष्ठा दांव पर लगी है, खासकर लालू प्रसाद यादव, हिना साहब, जीतन राम मांझी, सुनील पांडे, तमाम जो बड़े बड़े नेता हो, चाहे वो जगदानंद सिंह, सुधाकर सिंह, इन सभी बड़े नेताओं की प्रतिष्ठा दांव पर है। चूंकि आपको बता दें, एक और रामगढ़ में बड़ी बड़ी कतारें आपको देखने को मिल रही होंगी, चूंकि रामगढ़ से एक और जगदानंद सिंह के बेटे अजीत सिंह चुनावी मैदान में है, तो उनके सामने भारतीय जनता पार्टी के ही राजपूत उम्मीदवार उतार दिए गए हैं। दूसरी ओर बीएसपी से यादव उम्मीदवार है, तो पीके से कुशवाहा उम्मीदवार उतारे गए हैं और ऐसे में तमाम जो बड़े बड़े नेता है वह लगातार प्रचार प्रसार करने के लिए गए थे। वहीं बात तरारी की कर ले तो तरारी में एक और जहां सुनील पांडे के बेटे विशाल प्रशांत भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर उम्मीदवार हैं, तो दूसरी ओर सीपीआईएमएल के उम्मीदवार उतारे हुए हैं, यादव उम्मीदवार, और ऐसे में लड़ाई वहां भी काफी दिलचस्प है और देखने वाला है। चूंकि एक और पीके भी अपना उम्मीदवार उतार चुके हैं और पीके के लिए यह काफी लड़ाई जो है वह एक तरीके से काफी दिलचस्प माना जा रहा है, चूंकि आने वाले समय में 2025 में Bihar विधानसभा के चुनाव होने हैं और उससे पहले यह उपचुनाव सेमीफाइनल माना जा रहा है और सेमीफाइनल की यह लड़ाई काफी दिलचस्प है, चूंकि कई जो सीटें, चाहे वो बेलागंज जो राष्ट्रीय जनता दल के लिए सेफ सीट है, कई वर्षों का गढ़ रहा है और वह इस बार बचाना मुश्किल सा नजर आ रहा है। बेलागंज की करेंगे, चूंकि राष्ट्रीय जनता दल का जो सबसे सेफ सीट माना जाता है बेलागंज, कई वर्षों का जो गढ़ रहा है, किला रहा है, वह इस बार बचाना मुश्किल नजर आ रहा है। चूंकि जो इस बार वोटर है, मुस्लिम वोटर, चाहे वो यादव वोटर, इस बार टूटते नजर आ रहे हैं और ऐसे में यही बड़ी वजह है कि लालू प्रसाद यादव, हिना साहब की जो प्रतिष्ठा है वह दांव पर लगी है बेलागंज सीट पर। किस तरीके से बचाना है, चूंकि सुरेंद्र यादव का गढ़ माना जाता है, कई वर्षों का गढ़ है राष्ट्रीय जनता दल का, इस बार बचा पाने में सफल होते हैं या नहीं, यह देखना काफी दिलचस्प है। हालांकि बात इमामगंज की करेंगे, इमामगंज में केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी की बहू दीपा मांझी चुनावी मैदान में है, वहां भी लड़ाई काफी देखना दिलचस्प होने वाला है। हालांकि वर्तमान जो बता दें आपको, लंबी लंबी कतारें लग चुकी है, मतदाता घर से निकलकर वोट करने जा रहे हैं, बड़ी संख्या में महिलाएं निकली हैं और अब इन सभी अड़तीस चारों सीटों पर अड़तीस उम्मीदवार हैं, अड़तीसों उम्मीदवार का भाग्य जो है वह आज तय होने वाला है। क्या होने वाला है ये अब तेईस तारीख को पता चलेगा, क्या कुछ निकलकर सामने आता है। हालांकि अब देखिए आगे आगे क्या कुछ निकलकर सामने आता है। तब तक के तमाम हर अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहें। धन्यवाद।